तो गाइस इस वीडियो में हम बताएंगे कि किसी भी Jio Number का PUK code को Online ही कैसे निकालेंगे 1 मिनट के अंदर में। किसी भी Jio Number का PUK code को आप दो तरह से निकाल सकते हैं, एक आप ऑनलाइन के मदद से और एक ऑफलाइन की मदद से। ऑफलाइन की मदद से निकालेंगे तो आपको Jio केयर से बात करना होगा एक सौ अंठानब्बे में कॉल करके, और जिस नाम से आप सिम को लिए थे उसकी डिटेल्स आपको देनी है, उस नंबर को देना है, तब आपका जो PUK code है वो कस्टमर केयर आपको दे देगा। अगर आप ऑनलाइन अगर PUK code निकालना चाहते हैं किसी भी Jio Number का, तो आप जिस Jio Number को लिए थे उस टाइम जो अल्टरनेट Mobile नंबर दिए थे वो अल्टरनेट Mobile नंबर आपके पास होना चाहिए, और जो डॉक्यूमेंट्स दिए थे उसका डेट ऑफ बर्थ आपको मालूम होना चाहिए। अगर अल्टरनेट Mobile नंबर आपके पास नहीं है तो उस Mobile नंबर के साथ एक ईमेल आईडी लिंक होना चाहिए, वो ईमेल आईडी आपके पास होना चाहिए। अगर ईमेल आईडी भी आपके पास नहीं है तो उस Jio Number के साथ एक Jio Number Link होना चाहिए और वो लिंक किया हुआ Jio Number आपके पास होना चाहिए। अगर इन चारों में से कुछ भी आपके पास नहीं है तो आप ऑनलाइन किसी भी Jio Number का PUK code को निकाल नहीं सकते हैं, क्योंकि जिस Jio Number का PUK code निकालेंगे उसमें ओटीपी जाएगा नहीं, क्योंकि वो सिम लॉक हो जाता है तो उस पर ओटीपी जाएगा नहीं। तो आप इन चारों में से कुछ भी अगर आपके पास नहीं है तो आप नहीं निकाल सकते हैं उसका PUK code. अगर इन चारों में से आपके पास अगर कुछ भी है तो आप निकाल सकते हैं ऑनलाइन ही 1 मिनट के अंदर बड़ी आसानी से। तो सबसे पहले बता देते हैं कि PUK code क्यों मांगता है आपके सिम पर। अगर आपके Mobile के सेटिंग पर जाके सिम में पिन लगाते हैं और अगर जब Mobile आपका स्विच ऑफ हो जाता है और दोबारा ऑन करते हैं तो वहाँ पर पिन डालने के लिए बोलता है आपके सिम में। अगर 3 टाइम अगर गलत डाल देते हैं तो आपका सिम जो है वो PUK code मांगने लगता है। नहीं तो आप अगर अपने Mobile से सिम को निकाल के अगर दूसरे Mobile में डालेंगे तो वहाँ भी आपका जो पिन सेट किए हैं आपके सिम में वो पिन डालने के लिए बोलेगा। अगर वहाँ भी अगर 3 टाइम गलत डालते हैं तो वहाँ भी आपका सिम PUK code मांगने लगेगा। अगर PUK code आप 10 टाइम गलत डाल देते हैं, मतलब 10 बार गलत डाल देते हैं, तो आपका जो सिम है वो हमेशा के लिए बंद हो जाएगा और आपको दूसरा नया सिम लेना होगा, तभी आपका चालू होगा, नहीं तो आप जो सिम है आपका पुराना सिम वो चालू नहीं होगा। तो किसी भी Jio Number की PUK code को दो तरह से निकाल सकते हैं, एक ऑफलाइन के मदद से और एक ऑनलाइन के मदद से। तो इस वीडियो में हम बताएंगे कि ऑनलाइन के मदद से किसी भी Jio Number का PUK code को कैसे निकालेंगे। तो सबसे पहले आप अपने Mobile पर कोई भी ब्राउजर को ओपन करेंगे, उसके बाद आपको यहाँ सर्च बार पर क्लिक करना है। सर्च बार पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर सर्च करना है Jio लॉगिन लिख के। उसके बाद आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है, लॉगिन Jio पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ लॉस्ट योर सिम पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर उस Jio Number को डालना है जिस Jio Number का आप PUK code निकालना चाहते हैं, उस Jio Number को आपको यहाँ पर डालना है। Jio Number को डालने के बाद आपको सिंपली यहाँ प्रोसीड पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ सेलेक्ट कैटेगरी पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर पूछ रहा है कि आप जिस Jio Number का PUK code निकालना चाहते हैं उसका इन चारों में से आप क्या जानते हैं, क्या है आपके पास जानकारी, वो आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है। अगर आपका यहाँ पर रजिस्टर ईमेल आईडी मान लीजिए यहाँ पर नहीं मांग रहा है, अगर लिंकेड Mobile नंबर नहीं मांग रहा, अगर ये दो ऑप्शन आपका शो नहीं हो रहा तो ये दोनों ऑप्शन आपका शो होगा, अल्टरनेट Mobile नंबर और डेट ऑफ बर्थ। अगर उस Jio Number के साथ ईमेल आईडी लिंक किया हुआ नहीं है तो आप यहाँ पर ईमेल आईडी आपका शो नहीं होगा, रजिस्टर ईमेल आईडी। और अगर Mobile नंबर भी अगर लिंक किया हुआ नहीं है तो आपको यहाँ पर लिंकेड Mobile नंबर भी शो नहीं होगा। तो आपका ये दोनों नंबर शो होगा, तो आप दोनों में से किसी को आपको सिलेक्ट करना है। उस Jio Number को जो डॉक्यूमेंट्स दे के आप सिम को एक्टिवेशन कराए थे, उस टाइम जो डॉक्यूमेंट्स दिए थे उसका डेट ऑफ बर्थ क्या है, अगर वो मालूम है तो आपको यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करना है। उसका डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको उसका डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करना है, जिस नाम से उस सिम को लिए थे जिसका PUK code निकाल रहे हैं तो, तो उसका डेट ऑफ बर्थ क्या है, उस डेट ऑफ बर्थ को आपको यहाँ से सिंपली सेलेक्ट कर लेना है। डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करने के बाद आपको सिंपली यहाँ सबमिट पर क्लिक करना है। उसके बाद आपका इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर आपके उस नंबर के साथ जो जो लिंक किया हुआ है वो सभी यहाँ पर शो होगा। अगर ईमेल आईडी लिंक किया हुआ रहेगा तो ईमेल आईडी शो होगा, अल्टरनेट Mobile नंबर तो रहेगा ही। यहाँ पर अगर उसके साथ कोई Jio Number Link रहेगा तो यहाँ पर Jio Number आपका शो होगा। अगर आपके Jio Number के साथ अगर Jio Number दूसरा लिंक नहीं रहता है तो यहाँ पर दूसरा लिंक Jio Number शो नहीं होगा। और ईमेल आईडी लिंक नहीं रहता है तो ईमेल आईडी भी शो नहीं होगा। तो आपका सिंपली यहाँ पर अल्टरनेट Mobile नंबर शो होगा, तो आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपको यहाँ जनरेट ओटीपी पर क्लिक करना है। जनरेट ओटीपी पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके इस अल्टरनेट Mobile पर एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को डालना है। अगर आपके पास ये अल्टरनेट Mobile नंबर नहीं तो है फिर आप Online इसका PUK code निकाल नहीं सकते हैं। जैसे कि वर्तमान में अभी मेरा पास भी अल्टरनेट Mobile नंबर ये मेरा पास नहीं है, लेकिन इसके साथ जो लिंक किया हुआ है यहाँ पर ईमेल आईडी, वो ईमेल आईडी मेरा पास है। तो सिंपली हम अभी ईमेल आईडी को सिलेक्ट करेंगे। आपके पास इन सभी में से जो भी है, मतलब जो भी ऑप्शन यहाँ पर शो हो रहा, जो भी आपके पास है उस पर एक ओटीपी जाएगा, तभी आप Online से PUK code निकाल सकते हैं, नहीं तो नहीं निकाल सकते हैं। तो सिंपली अभी मेरा पास ईमेल आईडी है तो हम ईमेल आईडी को सिलेक्ट किए हैं। उसके बाद जनरेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे। जनरेट ओटीपी पर क्लिक करने के बाद आप, आपके उस ईमेल आईडी पर एक ओटीपी जाएगा। अगर Mobile नंबर सेलेक्ट करेंगे तो Mobile नंबर पर ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को आपको यहाँ पर डालना है। तो चलिए हम अपना ईमेल आईडी पहले निकाल लेते हैं कि ईमेल आईडी पर ईमेल आया है कि नहीं आया है। तो चलिए हम उस ईमेल को पहले यहाँ से निकालते हैं। तो हम उस ईमेल आईडी को लॉगिन कर लिए हैं। उसके बाद रिफ्रेश करते हैं। रिफ्रेश करने के बाद यहाँ पर देखिए मेरा ओटीपी आ चुका है। तो चलिए हम वहाँ पर इस ओटीपी को अभी डालेंगे। ओटीपी डालने के बाद आपको सिंपली यहाँ सबमिट पर क्लिक करना है।
सबमिट पर।
जैसे ही क्लिक करेंगे तो अगर आपका भी कुछ इस तरह का इंटरफेस आता है तो सिंपली आपको यहाँ से अपना ब्राउजर सेलेक्ट कर लेना है। अगर आपका इस तरह का इंटरफेस नहीं आता है तो डायरेक्ट ही आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा और यहाँ पर आपका PUK code शो होने लगेगा। तो हम अभी इस नंबर का PUK code निकाले हैं तो ये इसका PUK code हुआ। अगर इस नंबर पर आपका भी PUK code मांग रहा है तो इस PUK code को डाल के आप अपने Mobile का जो सिम का लॉक है उस लॉक को खोल सकते हैं। अगर टेन टाइम अगर गलत PUK code डाल देते हैं तो आपका सिम हमेशा के लिए बंद हो जाएगा, आपको दूसरा नया सिम लेना होगा।
तभी आपका चालू होगा, नहीं तो नहीं होगा। तो जहां पर PUK code मांग रहा है वहां पर इस PUK code को आपको बढ़िया से आपको देखते हुए भर देना है, आपका जो सिम लॉक हुआ है वो अनलॉक हो जाएगा।
तो आप।
अगर आप लोग नहीं जानते हैं कि Jio Number से Jio Number को लिंक कैसे करेंगे तो इसका कंप्लीट वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन पर दिया हुआ है, आप जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं और Jio Number से Jio Number को लिंक कर सकते हैं। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। और हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल में कर दीजिए इसी तरह के वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।